Hi everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं GEOMORPHOLOGY का चैप्टर KARST TOPOGRAPHY का पार्ट नंबर फोर्थ। बाकी के जो भी हमारे टॉपिक्स हमने कवर करे हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आप जाकर के चेक कर सकते हो। एंड अगर नोट्स चाहिए तो उसके लिए भी इंस्टाग्राम का लिंक दिया हुआ है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है dipositional landforms. ओके, तो डिपोजिशनल, डिपॉजिट मतलब तो हो जाता है जमा होना, तो डिपॉजिट होने के बाद जो हमारे लैंडफॉर्म्स क्रिएट होते हैं उनको हम देखने वाले हैं, ठीक है। All types of deposits in the caverns are collectively called speleothems. जो भी डिपॉजिट्स होते हैं, जितने भी टाइप्स के डिपॉजिट्स हों हमारे कैवर्न्स में, क्योंकि बेसिकली हम यही सब के बारे में अभी देख रहे हैं, गुफाओं के बारे में देख रहे हैं, कार्स्ट लैंडफॉर्म के बारे में, ठीक है। तो गुफाओं में जो भी हमारे डिपॉजिट्स होते हैं, जितने भी फॉर्म्स के हों, तो उनको कलेक्टिवली हम क्या कहते हैं, एक साथ सबको मिला करके स्पेलियोथेम्स कहते हैं, ठीक है। आगे हमारे पास है The calcareous deposit from dripping of water in dry caves are called drip stones. Drip stones हम किसको कहते हैं? तो जो भी हमारे कैलकेरियस डिपॉजिट्स होते हैं, जो भी हमारे चुन्नेदार चुन्ना पत्थर वाले डिपॉजिट्स होते हैं, जो कहाँ हमारे केव्स में आते हैं, हमारे सूखे हुए केव्स जो बन रहे होते हैं उनमें पानी के साथ वो भी ड्रिप करते हैं, ठीक है। तो ऐसे देखा ना आपने, बन जाता है ऐसे आते आते गुफाओं के अंदर बना रहता है, तो उसको हम क्या कहते हैं, ड्रिप स्टोन्स, ठीक है। The columns of drip stones hanging from the cave ceiling are called stalactites. देखो वो जो आकर के ऐसे लटके हुए होते हैं उन कॉलम्स को हम क्या कहते हैं, स्टैलेक्टाइट्स, ठीक है। बेसिकली जो ये हमारे आ रहे होते हैं ये हमारे ड्रिप स्टोन्स ही होते हैं, बट जब ये कॉलम ऐसे क्रिएट हो जाते हैं, जब ये कॉलम बन जाता है तो उसे हम क्या कहते हैं, स्टैलेक्टाइट्स, ठीक है। आगे हमारे पास है the calcareous columns of drip stones growing upward from the cave floor are known as stalagmites. अब देखो ये ड्रिप स्टोन्स की बात हो रही है, वही ड्रिप स्टोन्स हैं जो पानियों के साथ बने थे, ठीक है, पानियों की वजह से, एंड मतलब पानियों के गिरने की वजह से। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, वो तो ऊपर से ऐसे बन रहे थे, लेकिन यहाँ पे जो हमारा केव का फ्लोर होगा वहाँ से नीचे से ऊपर की तरफ जाएंगे एंड उनको हम कहेंगे स्टैलगमाइट्स, ठीक है। अब उसके बाद हमारा केव पिलर्स है, are formed when stalactites and stalagmites meet together. जब ये दोनों आपस में मिल जाते हैं तो क्या बनता है हमारा केव पिलर। तो भाई देखो, जो भी याद नहीं आ रहा होगा आपको, तो हमने जब देखा था जिसमें हमारे सारी चीज़ें थी, पीछे हमने कवर करा था उसको, तो उसमें हमने केव पिलर वगैरह सब कुछ देख लिया था। याद आ रहा है आपको, कुछ इस तरह का हमारा था बना हुआ। यहाँ पे हमारे केव्स थे, यहाँ पे स्टैलगमाइट स्टेलगाटाइट्स थे, और इधर हमारे सिंक होल्स वगैरह वगैरह हमने दिखाया था, ठीक है। तो उन सबको तो एक साथ हमने देख लिया था। अब यहाँ पे सिर्फ तीन चीज़ें हमारे पास, stalagmites, stalactites and cave pillars. तो ध्यान से देखो, स्टैलेक्टाइट हमारा ये होता है जो ड्रिपिंग स्टोन से बना हुआ होता है वाटर के साथ, क्योंकि ये सब हमारे बेसिकली वाटर से ही बन रहे हैं, वाटर की वजह से जो प्रोसेस हो रहा है हमारा लाइमस्टोन में उसकी वजह से बनते हैं, तो इसीलिए यहाँ पे वाटर का भी नाम लिया गया है। एंड उसकी वजह से ड्रिप स्टोन की वजह से जो ये बन रहे हैं हमारे, क्या बन रहे हैं, ये हमारे हैंगिंग वॉल्स बन सक, बोल सकते हैं इसको, या फिर हैंगिंग कॉलम्स बोल सकते हैं, ठीक है। तो इसको हम क्या कहते हैं, स्टैलेक्टाइट कहते हैं। ये हमारा इधर से देखो ये हो गया स्टैलेक्टाइट एंड ये हमारा नीचे से क्या होगा, स्टैलगमाइट। एंड इन दोनों को जब हम मीट कर देंगे, ये दोनों जब मिल जाएंगे तो हमारा केव पिलर तैयार हो जाएगा। देख लो यहाँ नीचे से जो ऊपर की तरफ है वो क्या है, स्टैलगमाइट। क्लियर हो गया सबका यहाँ तक। अब आगे हम देखेंगे, ये हमारा I hope last topic है शायद, karst cycle of erosion. The concept of cycle of erosion was also applied in limestone area by J W Bede in 1911 and by Jovan Sivčić in 1918। तो जो कॉन्सेप्ट है साइकिल ऑफ इरोजन का, ठीक है, वो लाइमस्टोन में भी अप्लाइड हुआ, लाइमस्टोन एरिया में भी, किसके द्वारा, जे डब्ल्यू बीड के द्वारा 1911 में एंड जोवन सिवजिक के द्वारा 1918 में, ठीक है। The karst cycle of erosion is simpler than other geomorphological cycle. Other geomorphic cycle, जो भी हमारे अदर जियोमॉर्फिक साइकिल्स होते हैं उनसे ये सिंपल होता है हमारा कार्स्ट साइकिल ऑफ इरोजन, ठीक है। कार्स्ट साइकिल ऑफ इरोजन में तो हमारा क्या हो रहा होगा, लाइमस्टोन का इरोजन हो रहा होगा, ठीक है। Because of uniformity of structure generally limestone and dominance of mono process solution process, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, जो हमारा स्ट्रक्चर है, ठीक है, वो यूनिफॉर्म है, मतलब जो भी इरोजन हो रहा है हमारा कार्स्ट साइकिल में वो किस चीज़ का हो रहा होगा, तो लाइमस्टोन का ही हो रहा होगा, ठीक है। तो क्या हो गया, यूनिफॉर्मिटी है इसमें, इसलिए ये सिंपलर है। Most of the geomorphologists believe that the water table of groundwater should be taken as the base level of erosion. बहुत सारे जियोमॉर्फोलॉजिस्ट का ये भी कहना है, ये बिलीव करते हैं वो कि जो हमारा ग्राउंड वाटर टेबल होता है, जो वाटर टेबल होता है ग्राउंड वाटर का, उसको एक बेस लेवल माना गया है इरोजन के लिए, ठीक है। आगे हमारे पास है two types of conditions have been recommended for the initiation of karst cycle of erosion. Karst cycle of erosion के लिए दो कंडीशन यहाँ पे हमारे रखे गए हैं उसकी शुरुआत के लिए। तो पहला exposure of thick limestone cover at ground surface. Ground surface पे क्या होना, जो हमारे थिक लाइमस्टोन से उनको एक्सपोज करना, ठीक है। एंड आगे क्या है, limestone cover overlain by non soluble rocks. जो हमारे नॉन सॉल्यूबल रॉक्स होते हैं वो क्या होते हैं, वो लाइमस्टोन के ऊपर होते हैं, ठीक है। तो हमारा शुरुआत कहाँ से होता है इरोजन का, वहीं से होता है। आगे हमारे पास है karst cycle of erosion becomes more operative over two types of structure. जो कार्स्ट साइकिल ऑफ इरोजन है वो बहुत ज़्यादा ऑपरेटिव कहाँ पे होता है, कौन से स्ट्रक्चर्स पे, तो फोल्डन लाइमस्टोन्स पे, और दूसरा क्या है, फॉल्टेड बेड ऑफ लाइमस्टोन, ठीक है। अब हमारे पास आगे जो है वो है stages. The characteristic features of different stages of karst cycle of erosion. देखो डिफरेंट स्टेजेस है यहाँ पे कार्स्ट साइकिल ऑफ इरोजन के, जिसके बारे में पढ़ेंगे। तो पहला है यूथ, दूसरा होगा हमारा मैच्योरिटी एंड तीसरा क्या होगा, ओल्ड एज, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं। Youth age begins with the surface dryness on either on an in sorry Youth begins with the surface drainage on either on it initial limestone surface or one that has been laid and is marked by progressive expansion of underground drainage. देखो यहाँ पे क्या होगा, यूथ मतलब स्टार्टिंग में जब बिगिनिंग होगी इसमें तो क्या होगा, जो हमारे सरफेस ड्रेनेज हैं वो कहाँ से बिगिंस करेंगे, drainage on either on an initial limestone surface और ऑन और one that has been laid. जो हमारा यूथ है वो कहाँ से शुरुआत होगा, जो सरफेस ड्रेनेज है हमारे लाइमस्टोन के सरफेस पे या फिर जो भी लाइमस्टोन के ऊपर हमारे स्टोन्स वगैरह हैं वहाँ से, ठीक है। और यहाँ पे ये मार्क्ड किया गया है कि ये जो हमारा इनिशियल स्टेज है यहीं से जो हमारा अंडरग्राउंड ड्रेनेज है उसका एक्सपेंशन होता है, ठीक है। आगे हमारे पास है gradually the upper impervious layer is eroded. अब क्या होगा, जब हमारा शुरू हो जाएगा इनिशियल लाइमस्टोन का इरोजन शुरू हो जाएगा या फिर उसके ऊपर का स्टोन का, तो ऊपर के स्टोन क्या होंगे, धीरे धीरे इरोडेड होने लगेंगे, ठीक है, उनका इरोजन शुरू हो जाएगा। Dolines, sink holes and swallow holes are particularly characterized of this stage. इस स्टेज के जो हमारे पार्टिकुलर पॉइंट्स हैं वो है dolines, sink holes, swallow holes, ये सब, ठीक है, ये पार्टिकुलर है, यही सब इस स्टेज में बनना शुरू होता है। तो इन सब के बारे में तो सबने पढ़ा है कि ये कैसे बनते हैं। आगे हमारे पास है मैच्योरिटी। तो बनना तो शुरू हो गया हमारा, हमें पता चल गया कि जो सरफेस ड्रेनेज वाटर है उनके साथ बनना शुरू होता है, उनकी वजह से होता है ये शुरू। या तो ऊपर लाइमस्टोन से शुरू होगा, ऊपर में अगर रहेगा तो, नहीं तो उसके ऊपर जो भी हमारे पत्थर स्टोन्स होंगे उनकी वजह से, ठीक है। और इन सब की वजह से क्या होता है, जो हमारे अंडरग्राउंड ड्रेनेज होते हैं उनका एक्सपेंशन होता है। Now there is maximum underground drainage, surface drainage is limited to short drinking, short shrinking cracks ending in swallow holes और ब्लाइंड वैलीज। अब देखो यहाँ पे क्या होगा, एक्सपेंशन तो शुरू हो गया भाई हमारे अंडरग्राउंड ड्रेनेज सिस्टम का, तो मैच्योरिटी आते आते क्या होगा, हमारा ड्रेनेज सिस्टम मैक्सिमम हो जाएगा, ठीक है। एंड जो सरफेस ड्रेनेज है हमारा वो क्या हो जाएगा, वो एंड करने लगेगा, वो एक लिमिट में आ जाएगा एंड उसकी एंडिंग हो जाएगी स्वेलो होल्स में और ब्लाइंड वैलीज में, ठीक है, ब्लाइंड वैलीज में, ठीक है। हमारा जो हमारा सरफेस वाटर था वो क्या हो गया, वो अब एंड कर रहा है, अब अंडर ड्रेनेज हमारा शुरू हो गया। Caverns networks are characteristic of this stage. इसमें क्या होता है, इसमें जो कैवर्न्स नेटवर्क्स हैं वो बहुत ज़्यादा हो जाते हैं एंड ये जो टाइम होता है इसमें कास्ट डेवलपमेंट काफ़ी ज़्यादा होता है। देखो इसमें हमने देखा कि कैवर्न्स बहुत ज़्यादा हो जाते हैं एंड जो हमारा यूथ होता है इसमें हमने ये देखना देखा ही नहीं कि जो हमारे कैवर्न्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा लार्ज नहीं होते, बहुत छोटे छोटे, एकदम छोटे छोटे होते हैं, लार्ज एग्जिस्ट करते ही नहीं, ठीक है। धीरे धीरे जा कर के मैच्योरिटी में वो लार्ज होते हैं एंड बहुत सारे केव्स बनने शुरू होते हैं।
अब लेट मैच्योरिटी की वजह से क्या होता है, marks the beginning of decline of karst features. यहाँ पे अब क्या हो जाएगा, मैच्योर तो हो गया, अब जैसे कि हमारा कितना है, यूथ है एट, ठीक है, एंड मैच्योर होते हैं हम कब, फिफ्टीन, मतलब ऐसे ही हम नॉर्मली बता रहे हैं, एंड हम ट्वेंटी या फिर ट्वेंटी टू आते आते तक ओल्ड एज में आ रहे हैं, ठीक है। तो हमारा फिफ्टीन है अगर मैच्योरिटी, तो अगर हम सिक्सटीन में आते हैं, ठीक है, तो वो क्या होगा, डिक्लाइनेशन हमारा शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो ये था। अब हमारा क्या है आगे, तो यहाँ पे क्या हो गया, जब लेट मैच्योरिटी शुरू होगा तो जो हमारा कास्ट फीचर्स है उनका डिक्लाइनेशन शुरू हो जाएगा। The portion of cavern systems are expose through karst windows. Karst windows के थ्रू जो हमारे कैवर्न सिस्टम है वो एक्सपोज होने लगेंगे। And this expand to form large uvalas, और इनकी वजह से क्या बनेंगे, लार्ज उवालाज बनेंगे एंड डी अटैच्ड एरियाज बनेंगे, ठीक है, जो कि ओरिजिनल लाइमस्टोन से अलग होंगे। Upland begin to stand out as humps, ठीक है, जिनको हम हम्स कहेंगे। अब हमारे पास आ गया है old age. Large scale removal of limestones mass leaves behind the karst plain. अब क्या होगा यहाँ पे कि जो लाइमस्टोन्स है उनका बहुत ज़्यादा रिमूवल हो जाएगा, तो कास्ट प्लेन हमारे क्या हो जाएंगे, पीछे छूट जाएंगे। There is a reappearance of surface drainage. अब लास्ट स्टेज में क्या हो रहा है ओल्ड एज में कि जो हमारे सरफेस वाटर जो कि ब्लाइंड वैली में ख़त्म हो गए थे, इंड हो गया था उनका, वो फिर से शुरू हो जाएंगे, वो रीअपियर्ड होना शुरू हो जाएगा with only a few isolated humps. किसके साथ, बहुत ही छोटे छोटे, बहुत कम आइसोलेटेड हम्स के साथ, जो कि ओरिजिनल लाइमस्टोन टेरन के रिमेनेंट्स माने जाएंगे, अवशेष माने जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे हमने देखा था ना ये कि बनने शुरू हो जाते हैं, हम्स बनने शुरू हो जाते हैं, जो कि ओरिजिनल लाइमस्टोन के ही पार्ट होते हैं, बट इनसे डी अटैच्ड होते हैं। हो गया, तो यहाँ तक I hope आपका सबका क्लियर हो गया होगा। एंड हम हमारे पास अभी क्या नहीं है, देखो फिगर नहीं था, चलो देख लेते हैं एक बार फिगर। ये मान लो हमारा कास्ट प्लेन है, ठीक है, कास्ट प्लेन हो गया ये, ओके। जब स्टेज इसका यूथ आएगा तो क्या होगा, धीरे धीरे इसमें सिंक होल्स वगैरह बनने शुरू हो जाएंगे, ठीक है, एकदम छोटे छोटे ऐसे। जब हमारा मैच्योरिटी आएगा तो जो हमारे ये होल्स थे वो बड़े हो जाएंगे, ओके, गड्ढा क्या हो जाएगा, ज़्यादा होने लगेगा मैच्योरिटी में। एंड जब हमारा फोर्थ स्टेज आएगा, जब ओल्ड एज आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा, फिर से ये वापस ऐसे होना शुरू हो जाएगा, ओके। तो ये था हमारा लाइमस्टोन जहाँ पे एकदम पूरी तरह से ख़त्म हो जाता है, रिमूव हो जाता है। तो गाइज हमारा ख़त्म हो चुका है एंड I hope आपको सबको समझ में आ गया होगा। नहीं समझ में आया हो तो आप बता सकते हो कौन सा टॉपिक नहीं आया है, मैं एक बार उसको फिर से कवर करा दूंगी। लिंक दिया हुआ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंस्टाग्राम के, आप, आप एक बार जा करके ज़रूर चेक कर लेना, ठीक है।